हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माइ यूट्यूब चैनल और आज हम इस एपिसोड में चलेंगे वैक्स होम जो की स्वीडेन की कैपिटल स्टाउक होम से 36 किलोमेटर रिक की डिस्टन्स पे है और इस जर्नी को लेकिन हम बोट से ट्रेवल करेंगे और बिसिकली यह होगा एक क्रूस शिप और इसको हम वैक्स होम बोला गेट कंपनी के क्रूस से ट्रेवल करेंगे सो हम इस वीडियो में जाएंगे वैक्स होम और वैक्स होम के नजारे देखेंगे और आपको भी दिखाते हैं सो लेट्स को मुझे इस बोड की कॉस्ट 95 स्वीडिश क्राउन पड़ी बट इंडियन रुपीस में आप लोगों के इंडियन के लिए इट्स अराउंड 830 इंडियन रुपीस और इसको या तो आप ऑन्लाइन आप बुक कर सकते हो या जब आप डेस्टिनेशन पर पहुँच जाओ और उसके बाद वो जो रिसिप्ट होती है वह आपको एग्जिट में चेक पॉइंट में चेक करानी होती है यह जो हमारे सामने कासल दिख रहा है बिसिकली इस रॉयल कासल ऑफ स्वीडेन और यह किंग और कुईन का स्वीडेन के रिसिडेंस प्लेस भी है और मोस्ली सारे अड प्लेस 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 अप्लेस आप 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 कर दो कर दो कर दो कर दकर दो कर दो कर दो कर दो व कर दो कर दो year के खो वूमका दो freely तो में बाद और दो Prison और अब हम आगे हैं बोट के लोवर कमपार्टमेंट में और यह लोवर कमपार्टमेंट बिसिकली किसी रेस्टराउन से कम नहीं है और यहां पर आपको एक अलग मिलता है वाटर वेस का और आप वाटर लाइन से बहुत ही क्लोसर ट्रैवल करते हैं तो बहुत ही अलग सा मजाद है उसका शष्ट से कहाते है अलग सा स्टाकोम बेसिकली 14-15 आइलेंड को मिलके एक सिटी बनती है और इससे North of Venice भी कहा जाता है As we know Venice is famous for its waterways transportation locally in city Same applies for Sweden capital Stockholm as well और इसी के साथ हब हम Wax Home पहुच चुके हैं और हम यहां से exit लेंगे बोट से और देखेंगे Wax Home में क्या होता है और क्या-क्या यहां के कासल कैसे है यहां की इस्ट्रिक क्या इसी है यह सब हम लोग अब चानेंगे नेक्स व्लॉग में और तब तक के लिए लाइक करो सबस्क्राइब करो और शेयर करो करते के बेला अबर तक करो सेयर करो भींगे लाइक बच्ईपात्रिक लाइक सीष्ट करो आछेंगे यहां करो जड़ यहां का सबस्ट्री करो इस्ट्रिक करो छो इस्ट्रीव झाल झाल झाल